हेलो गेस वेलकम बेक टू अगेन आई टेक अब इंदी यूटूब चनल मेरा नामे दुरूवीन आज की इस ब्राइन वीडियों बात करने वाले की हाउ टू यूज नेमड्रोप ओन आयोस 17 एपल ने रिसेंटली आयोस 17 के अंदर नेमड्रोप फीचर्स को रिलीस की है तो कैसे आप अपने आईफोन में यूज कर सकते हो नेमड्रोप को यूज करने से फिले आपको अपने आईफोन के सेटिंग्स में सब चेंजिस करने पड़ेंगे सबसे पहले जो iPhone में iOS 17 सपोर्ट करता है वो iPhone में Settings अप को Open कर लीजिए सबसे पहले रहता है कि Wi-Fi वाला Options आपके iPhone में Wi-Fi बंद हो तो simply आपको यहाँ से Wi-Fi On करना होगा Second Options रहता है Bluetooth का Bluetooth में भी सेम है कि आपके iPhone में Bluetooth Off हो तो Bluetooth On कर देना है यह दो सेटिंग्स करने के बाद स्कूडाउन करोगे तो आपको जन्रल में जाना होगा जन्रल के नंदर आपको एक Options मिलता है Addrop का Addrop के अंदर by default यहाँ पर Receiving Off है बट स्टिल आपको यहाँ पर टेप करना होगा Everyone for the 10 minutes उसके नीचे अगिन एक सेटिंग से Bringing Device Together करके एक फीचर से तो आपको यहाँ पर Turn On कर देना होगा Make Sure आपके iPhone के अंदर Name Drop यूज करने से पहले एस अभी Settings On होने चाहिए इस अभी Settings में Changes करने के बाद आपको Simply दो iPhone को एकदम नस्दिक ले जाओंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस मिल जाएगा Automatically आपका Context Share हो जाएगा मानलो की Context Share नहीं होता आपको यहाँ पर Send या तो Share का Options मिलता है तो Send या तो Share करोगे तो दूसरे की iPhone में Automatically Name या तो Contact Informations चली जाएगी I hope इस तरह से आप Easily iOS 17 या तो iPhone users name drop का यूज़ कर सकते हो आपको इसकी regarding कोई question हो तो Please comment sections में comment करके बता देना Thank you so much